मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 12 सितंबर मंगलवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन, उससे पहले जान लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। आज दिनांक 12 सितंबर 2023 और आज का दिन मंगलवार का है और आज भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। इस तिथि पर अश्लेषा नक्षत्र और शिव योग का निर्माण होने वाला है और एक महासंयोग का बनने वाला है। अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर बावन मिनट से बारह बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल सुबह तीन, शाम को तीन बज के इक्कीस मिनट से शाम के चार बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। राहु काल में कोई भी शुभ कार्य करना अशुभ होता है। चलिए आज जान लेते हैं ऐसे में आपका दिन कैसा रहेगा। आपको बताएंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में कैसा रहने वाला है। आपको कौन से क्षेत्र में कार्य करने से आपको ज़्यादा सफलता, आपके मान सम्मान, इज्जत पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी मिल सकती है। घर वाले, परिवार वाले और समाज वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत कर सकते हैं, आपके धन में किस प्रकार से बढ़ोतरी होंगी, आर्थिक स्थितियों में किस प्रकार से सुधार होगा और आपके जीवन में जो परेशानियां और जो आर्थिक तंगियां इस समय चल रही हैं उस पर, उसे किस प्रकार से आप दूर कर सकते हैं। मंगलवार का दिन भगवान बजरंगबली का होता है। ऐसे में भगवान श्री राम जी की कृपा से किस प्रकार से जीवन के कष्टों को आप दूर करोगे। तो मित्रों, आपको बताएंगे इन सभी के बारे में सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, आज का दिन आपके लिए परिवार में नई खुशियों को लाने वाला है। व्यापार व्यवसाय के क्षेत्र में आपको सहयोगियों का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे कि आपको अच्छा धन लाभ की प्राप्ति होगी। पहले से बनाई गई योजनाएं आपकी ज़्यादातर सफल रहेंगी और आप जिस भी क्षेत्र में निवेश करोगे, जिस भी क्षेत्र में मेहनत करोगे, वहां से आपको पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। इस राशि के जिन लोगों का आज बर्थडे है, उन लोगों को अपने दोस्तों के साथ, परिवार वालों के साथ, रिश्तेदार वालों के साथ पार्टी पर जाने का मौका भी मिलेगा। आप किसी कार्य में किसी बड़े की सलाह ले सकते हैं जो आपके लिए आज काम आने वाली हैं। आप किसी शांत जगह पर थोड़ा सा समय बिता सकोगे। जो लोग प्रॉपर्टी डीलर हैं, जो लोग बिल्डर्स हैं, उन लोगों को कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिल सकता है। परंतु आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आप कॉन्ट्रैक्ट लेने से पहले किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट होने से पहले आप एक बार कॉन्ट्रैक्ट को अवश्य जरूर पढ़ लें। किसी भी सिग्नेचर पर, डॉक्यूमेंट पर सिग्नेचर करने से पहले आप एक बार जरूर देख लें। मित्रों, परिवार में किसी मांगलिक कार्यक्रम की योजना बन सकती है। परिवार में शादी विवाह जैसे आयोजन का प्रस्ताव भी मिल सकता है। वहीं किसी नए मेहमान का आगमन भी आपके घर में हो सकता है। आज के दिन सुबह सुबह आपको कोई बड़ी ऐसी खुशखबरी की प्राप्ति होगी जिसका आप कई सालों से, कई वर्षों से, कई दिनों से इंतजार कर रहे थे। वो आपको सुबह सुबह ही, जैसे ही आप जागोगे, जैसे ही आपका सवेरा होगा, वैसे ही आपको सुनने को मिल सकता है।
आज का दिन आपके लिए पहले से काफ़ी बेहतर रहेगा। सिविल इंजीनियर के छात्र भी आज कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया पढ़ेंगे, कुछ नया जानेंगे और कुछ नया एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश में लगे रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आप अपनी काबिलियत से बेहतर परफॉर्म कर सकोगे, जिससे कि आपके सहपाठी, सहकर्मी और आपके बॉस भी आपके कार्य से काफ़ी प्रभावित होंगे। आपके सैलरी में बढ़ोतरी, आपके पद में परिवर्तन और आपके दैनिक दिनचर्या में काफ़ी बड़ा बदलाव होने वाला है। मित्रों, आपको बहुत बड़ी और बहुत अच्छी सफलता आज के दिन प्राप्त होने वाली है। जॉब की तलाश खत्म कर रहे लोगों को जॉब की तलाश खत्म हो जाएगी और आपको एक अच्छी खासी अच्छी सैलरी और पैकेज वाली जॉब जो है वो मिलने वाली है। यह जॉब के अच्छे ऑफर भी आपको फ़ोन के द्वारा या कॉल लेटर के द्वारा प्राप्त हो सकता है। जीवन साथी के साथ मिलकर आप कोई नया व्यापार प्लान शुरू कर सकते हैं। जीवन साथी के पार्टनर का आप पूरा सहयोग दे सकोगे। जो लोग घर की महिलाएं हैं, घर में रहती हैं, उन लोगों को अपने परिवार के सभी ज़रूरतों को पूरा करने में ध्यान देने की ज़रूरत होगी, नहीं तो आपके छोटे-मोटे कार्य भी आप किसी को तकलीफ दे सकता है या किसी का मन दुखा सकता है। इसलिए मित्रों, आप लोगों से विनती रहेगा कि आप किसी भी कार्य को करें तो सच्ची श्रद्धा के साथ सच्चे भाव से करें। बेफजूल के खर्चों को कंट्रोल में करने की अवश्य कोशिश करें। बेफजूल के खर्चे अगर आप कंट्रोल नहीं करोगे तो आपको भविष्य में परेशानी हो सकता है और आपको इस समय पैसों की तंगियां भी भविष्य में हो सकती हैं। इसलिए आपको अपने बेफजूल के खर्चों को नियंत्रित करने की अवश्य ज़रूरत रहेगी। आपकी आर्थिक स्थितियां पहले से काफ़ी अच्छी रहेंगी। छात्रों के मन में पढ़ाई का लगाव लगा रहेगा। छात्र पढ़ाई के प्रति रुचि दिखाने वाले हैं, परंतु कई ऐसे छात्र होंगे जिन लोगों को पढ़ाई लिखाई को लेकर थोड़ा सा आलस यहाँ आ सकता है। आप अपने टास्क को पूरा न करके आप किसी और एक्टिविटी में ज़्यादा समय दे सकते हैं, जिसकी वजह से आपको डांट भी खानी पड़ सकती है। इसलिए आप अपने कार्य को समय से पूर्ण पूरा कर लें, फिर कोई और टास्क या कोई काम करें। आज के दिन आपके लिए सबसे सुंदर और काफ़ी उपयोगी और काफ़ी लाभदायक रहने वाला है। आप कोई नया काम प्राप्त कर सकते हैं, जिससे आपकी आर्थिक स्थितियां पहले से काफ़ी बेहतर होगी। प्राइवेट शिक्षकों के लिए वेतन में बढ़ोतरी हो सकता है। जो लोग इस समय प्राइवेट नौकरी करते हैं उन लोगों को अपने बॉस के द्वारा कोई बड़ा प्रोजेक्ट या कोई नया गिफ्ट मिल सकता है, जिससे आपको काफ़ी प्रसन्नता होगी। परंतु आप अपने प्रोजेक्ट को सही समय पर पूरा अवश्य कर लें। अब मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप खुद को पॉजिटिव महसूस कर सकोगे। आज का दिन आपके लिए घर में कोई शुभ कार्य को आयोजित करने वाला हो सकता है, जिसमें आप अपने सभी सगे संबंधियों को इनवाइट कर सकते हैं। आप अपने दिन की अपेक्षा जो भी कार्य करोगे वो आपका शाम तक पूरा होने वाला है। आप अपने पुराने दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं। अगर आप कोई नया बिजनेस या प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने की योजना बना रहे थे तो वो भी आप स्टार्ट करोगे तो आप अपने बजट के अनुसार पैसे को प्राप्त कर सकते हैं।
आज आपके किसी पहले के विचार में बदलाव आ सकता है। आप अपने सभी चुनौतियों को दरकिनार करके तरक्की की राह पर आगे बढ़ने का पूर्ण प्रयास करोगे। आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। आपको अचानक से किसी रिलेटिव के यहाँ घूमने जाने का मौका मिल सकता है या फिर आपको कहीं से बुलावा आ सकता है। यह बुलावा आपके बिजनेस से संबंधित या अपने व्यापार से संबंधित हो सकता है। आप कहीं ऐसी जगह जा सकते हो, तीर्थ स्थल, जिससे कि आपके मन की शांति प्राप्त होगी, मन के गलत विचार आपके दूर होंगे। आप किसी भी फैसले में कोई आपसे राय ले सकता है। आपके द्वारा दिए गए राय सामने वाले की काफ़ी मदद कर सकती हैं, इसलिए आप दूसरों की मदद अवश्य करें। आज के दिन आप अपने जीवन में चल रही परेशानियां और आर्थिक स्थितियों में बदलाव पाने के लिए आप भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा को प्राप्त करने के लिए गरीब मनुष्य को भोजन अवश्य कराएं। यह यथासंभव जो हो सके आप उसे देने का प्रयास करें, चादर दे दें या फिर आप उन्हें भोजन करवा दें या आप उन्हें चप्पल जूते जो भी ज़रूरत के सामान है, जो भी आपसे बन पड़े, आप देने की अवश्य कोशिश करें। इससे आपकी आर्थिक स्थितियों में काफ़ी सुधार होने वाला है और आप अपने जीवन में पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियों और मन में चल रहे क्लेश को दूर करके जीवन में तरक्की को प्राप्त कर सकते हैं। व्यापार व्यवसाय के लिए भी आज का दिन काफ़ी उत्तम रहेगा। बहुत अच्छे और बहुत सुगमन लाभ देखने को मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी आपका खुशनुमा बना रहेगा। आपका फैसला आपके जीवन में करियर में नया बदलाव लाने वाला है। आज का दिन आपके लिए रोज की अपेक्षा काफ़ी बेहतरीन गुजरने वाला है। मित्रों, अगर आप छात्र हैं तो आप अपने पिछले कुछ सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर सकते हैं। छूटे हुए सिलेबस को आज पूरा कर सकोगे, जिससे कि आपके सहपाठी या आपके टीचर आपसे प्रभावित होंगे। महिलाएं आज कामकाज में व्यस्त रहेंगी। खुद पर कॉन्फिडेंट रखने की अवश्य कोशिश करें। लव के लिए भी आज का दिन काफ़ी बेहतरीन रहेगा। भावनाओं पर कंट्रोल करने की जरूरत अवश्य रहेंगी। अचानक से धन लाभ होने से आपका घर में प्रसन्नता का माहौल बना रहेगा। आपके पहले की समस्याएं अवश्य दूर होंगी। काम के प्रति आपका आत्मविश्वास ही आपको तरक्की की ओर ले जाएगा, इसलिए आप अपने आत्मविश्वास को अडिग बनाए रखकर कार्य को बेहतरीन तरीके से अवश्य पूर्ण करें। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेने से बचें। जो भी करें सोच समझ कर करने की कोशिश करें। आप अपने रूटीन में सुबह सुबह योग करने की अवश्य आदत डालें, जिससे कि आपका स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा होगा। स्वास्थ्य में बदलाव होने वाला है। इस राशि के जो लोग लेखक हैं उन लोगों को अपनी बुक या किसी नया किताब पब्लिश करने का मौका मिल सकता है, जो लोगों को काफ़ी पसंद आएगी। मित्रों, बाहर के जंक फूड, ऑयली खानों को खाने से बचें, अन्यथा आपकी सेहत पर इसका बुरा इफेक्ट पड़ सकता है। इसलिए आप बाहरी जंक फूड या ऑयली खानों को खाने से परहेज अवश्य करें। आप अपने जीवन में अगर किसी बड़ी विपदा का सामना कर रहे थे तो उन विपदाओं से आप छुटकारा पाओगे और जीवन में नए सिरे से शुरुआत आज आसानी से कर सकते हैं।
आपके व्यापार में गति आएगी, व्यवसाय में वृद्धि होगी और कार्यक्षेत्र में एक नए उमंग की प्राप्ति होगी। सरकारी विभाग में कार्यरत लोगों को पदोन्नति की प्राप्ति होगी। सरकार की ओर से आपको वेतन भत्ता या रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त हो सकता है। आज कोई व्यापारिक निर्णय ले सकते हैं जो आपको भविष्य में काफ़ी ज़्यादा उज्जवल स्थितियों को लेने में प्राप्त कर सकता है। आपके आर्थिक स्थितियों में पहले से काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। इलेक्ट्रीशियन का काम करने वाले लोगों के इनकम में काफ़ी इजाफा होगा। आपके ग्राहकों की संख्या में या आप जो भी प्रोजेक्ट में कार्य कर रहे हैं वो पहले से काफ़ी अदा और काफ़ी बेहतरीन होने वाला है। परिवार की जिम्मेदारियों को आप समझने की कोशिश करें, परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करें। परिवार में बढ़ रही जो भी आपके खर्चे हैं उन्हें पूरा उपयोग और पूरा उठाने की अवश्य कोशिश करें। परिवार की जिम्मेदारियां इस समय बढ़ने वाली हैं, जिसे आप बखूबी अपने बुद्धि और अपने आत्मविश्वास के जरिए पूरा कर पाने में सफल रहोगे। शाम के समय परिवार के साथ स्वाद सुहावने मौसम उठाने का, सुहावने लाभ उठाने का मौका मिलेगा। परिवार को ज़्यादा से ज़्यादा समय देने की अवश्य कोशिश करें। स्पोर्ट्स से जुड़े लोगों के लिए अपनी ट्रेनिंग पर पूरी मेहनत करने की जरूरत होगी। यह मेहनत आपको भविष्य में काफ़ी नई ऊंचाइयों तक ले जाने में आपको सफलता दिलवाने में आपका सहयोग करने वाला है। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।